हेलो एवरीवन, टेंस के दसवें पार्ट में आपका स्वागत है। इसके पहले नौ पार्ट बन चुके हैं, तो आप प्लेलिस्ट में आकर देख सकते हैं, ठीक है। इसके पहले नौ पार्ट बना दिए गए हैं। अगर आप टेंस पूरा पढ़ लेंगे तो आपको लिए टेंस धुआं धुआं हो जाएगा, कोई दिक्कत ही नहीं होगा। चलिए शुरू करते हैं आज हम टेंस। तो देखिए आज हम सीखेंगे past perfect tense के बारे में, ठीक है। इसके पहले नौवें पार्ट में भी past perfect tense पढ़ाया गया था। इसमें हम सीखेंगे इसके कुछ विशेष यूज, स्पेशल यूज, जैसे बिफोर का यूज होता है और आफ्टर का यूज। मान-, जैसे मान लीजिए past perfect tense में दो वाक्य होते हैं, जैसे इसको बनाया गया है क्योंकि पास्ट इनफिनिट में भी ता-, बीते हुए समय की बात होती है, इसमें दो काम बीत गए होते हैं, तो एक काम पहले बीता होगा, एक काम बाद में बीता होगा, तो वहाँ पे कभी आप बिफोर कभी आफ्टर का यूज करेंगे। तो इस सेंटेंस को चलिए सीखते हैं। इसके लिए पहले कुछ नियम है, नियमों देख लिया जाए भैया। देखिए अब इसमें क्या होगा, दो काम होंगे, एक काम पहले होगा और एक काम उसके बाद हुआ होगा, दोनों काम बीते हुए समय में होंगे, ठीक है। तो जो काम पहले होगा, जो कमवा पहले हुआ होगा, उसको बनाएंगे past perfect tense में, मतलब हैड प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म लगाएंगे, ठीक है। और जो कमवा बाद में हुआ होगा उसमें लगाएंगे पास्ट इन्फिनिट टेंस, मतलब वर्ब का सेकंड फॉर्म, ठीक है। इसको एकदम ध्यान से देखिएगा, वाक्य में दो काम होंगे, जो काम पहले हो गया होगा उसकी इंग्लिश हमें बनानी है past perfect tense में, मतलब हैड प्लस वर्ब के थर्ड फॉर्म में। और जो काम उसके बाद हुआ होगा उसमें पास्ट इंडेफिनिट टेंस, मतलब वर्ब का सेकेंड फॉर्म यूज करना है। और देखिए जब आएगा वाक्य में बिफोर, तो बिफोर मीन्स होता है पहले, जब बिफोर आएगा तो वाक्य में जो काम पहले होगा उसकी इंग्लिश पहले बनाएंगे। आफ्टर मीन्स होता है बाद में, तो अगर आफ्टर आएगा तो जो काम बाद में होगा उसकी इंग्लिश पहले बनाएंगे। इस चीज़ का ध्यान रखना है, बिफोर वाले वाक्य में जो काम पहले हुआ उसकी इंग्लिश पहले, आफ्टर वाले में जो काम बाद में हुआ उसकी इंग्लिश पहले, और जो काम पहले होगा उसको past perfect में, और जो काम बाद में होगा उसको पास्ट इन्फिनिट में। इसका इतना ध्यान रखेंगे, ठीक है। अगर नहीं दिक-, दिक्कत होगी तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका या कॉपी में नोट कर लीजिए। चलिए एग्जाम, आगे देखते हैं एग्जाम्पल। पहले हम बिफोर वाले के एग्जाम्पल को देखते हैं, बिफोर, ठीक है। चलिए के पहले करा पुलिस के आने से पहले चोर भाग गए थे, मतलब पुलिस आए नहीं कि चोरवा भाग गए थे, ठीक है। तो चोर भाग गए थे, एक काम ये हुआ, एक काम पुलिस आने का हुआ, तो यानी पहले चोर भाग गए थे तो पहले ये काम हो गया, दूसरे नंबर पे ये काम हुआ, ठीक है। तो पहले चोर भागने का बनाएंगे, फिर बिफोर लगाएंगे, फिर इसको बनाएंगे, और जो काम पहले उसमें हैड लगाएंगे और इसमें वर्ब का सेकेंड फॉर्म लगाएंगे। चलिए बनाते हैं। क्या the police had gone, the police the thief had gone, sorry the thief had gone, मतलब चोर भाग गए थे। बिफोर हो गया, पुलिस के आने का द पुलिस कम का सेकेंड फॉर्म केम हो जाएगा, ठीक है। चलिए और एग्जाम्पल देखते हैं। डॉक्टर के आने से पहले मरीज मर गया था। भैया देखो डॉक्टर आया नहीं कि मरीजवा चल बसा, तो पहले कौन सा काम हुआ, मरीज चल गया, ठीक है, मरीज मर गया था, बाद में डॉक्टर भाई आए थे, तो पहले मरीज मर गया था, इसको बनाएंगे हैड वाले सेंटेंस में। चलिए देखते हैं क्या बन रहा है भाई। द पेशेंट हैड डाइड, मतलब मरीज मर गया था, हैड वाले सेंटेंस में बन गया, फिर बिफोर लगा दिया गया भैया, फिर डॉक्टर के आने का द डॉक्टर केम वर्ब का सेकंड फॉर्म लगा दिया गया। चलिए और एग्जाम्पल देखते हैं।
धोबी के आने से पहले शिखा कपड़े धो चुकी थी। भाई देखिए धोबिया आया नहीं था कि उसके पहले शिखा अपने कपड़े धो ली थी। भाई शिखा बहुत अच्छी है। चलिए वेट नहीं की। तो इसमें पहले कौन सा काम हुआ है? पहले हो गया शिखा कपड़े धो चुकी थी, तो पहले इसको बनाएंगे हैड प्लस वर्ब के थर्ड फॉर्म में। चलिए देखते हैं। तो जाएगा Shikha had washed clothes, had plus verb का थर्ड फॉर्म हो गया। बिफोर धोबी के आने का द वाशरमैन केम, वर्ब की सेकेंड फॉर्म। चलिए और एग्जाम्पल देखते हैं। मेरे स्कूल पहुंचने से पहले घंटी बज चुकी थी। भाई मैं स्कूल पहुंचा ही नहीं कि पहले चपरासी घंटी बजा दिया था, भैया क्या किया जाए। तो इसमें पहला जो वाक्य है घंटी बज गई थी, ये हमारा पहले काम हुआ, फिर मैं स्कूल बाद में पहुंचा। तो पहले घंटी बजाने की इंग्लिश लिखेंगे पहले, the bell had rung, the bell had rung before I reached school. यहाँ रीच जो है वर्ब का सेकेंड फॉर्म है। चलिए और एग्जाम्पल देखते हैं। आर्यन के यहाँ आने से पहले आयुष खाना खा चुका था। तो पहले कौन सा काम, आयुष खाना खा चुका था, तो जाएगा Ayush had eaten food before Aryan के यहाँ आने का आर्यन केम here, verb का सेकेंड फॉर्म। चलिए और एग्जाम्पल देखते हैं हम। महेश के सोने से पहले रमेश घर जा चुका था। तो पहले कौन काम हुआ भैया, पहले रमेश घर जा चुका फिर महेश सोया। तो पहले रमेश को बनाएंगे, हो जाएगा Ramesh had gone home, Ramesh घर जा चुका था। बिफोर महेश सोने का स्लीप का second form slept, before Mahesh slept. तो ये हुआ भैया बिफोर का एग्जाम्पल। चलिए आगे बढ़ते हैं हम, हम देखते हैं आफ्टर के एग्जाम्पल को, के बाद वाले एग्जाम्पल में इसको याद रखेंगे। इसमें जो कमवा बाद में हुआ होगा उसकी इंग्लिश पहले बनाएंगे और जो कमवा पहले हुआ होगा उसकी इंग्लिश बाद में बनाएंगे, क्योंकि बाद है। और जो पहले हम बाद वाले काम को पहले बनाएंगे जिसमें वर्ब का सेकेंड फॉर्म लगाएंगे और फिर हैड जो है बदवा में लगाएंगे, ठीक है, हैड जो है बदवा में लगाएंगे। चलिए एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं इसको अच्छे से। चलिए पहला एग्जाम्पल कह रहा मरीज के मरने के बाद डॉक्टर साहब आए थे। भैया क्या हुआ, मरीज मर गया तब डॉक्टर साहब आए थे, वही जो पहले बताया गया था भैया, लेकिन वाक्य को थोड़ा घुमा दिया गया है। कह रहा मरीज के मरने के बाद डॉक्टर साहब आए थे, तो साहब डॉक्टर बाद में आए थे, पहले मरीज मर गया था, यानी जब इसमें के बाद आया है तो बाद वाले वाक्य को पहले लिखेंगे। और इतना ध्यान देंगे जो बाद वाला वाक्य है इसमें वर्ब का सेकेंड फॉर्म लगाएंगे आफ्टर, फिर मरीज वाले में जो पहला वाक्य पहले वो काम हुआ है उसमें हैड प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म लगाएंगे। चलिए देखते हैं। द डॉक्टर केम, डॉक्टर साहब आए थे, द डॉक्टर केम वर्ब का सेकेंड फॉर्म, आफ्टर के बाद में हैड वर्ब का थर्ड फॉर्म लगाएंगे, द पेशेंट हैड डाइड हो गया आपका वर्ब का थर्ड फॉर्म। चलिए और एग्जाम्पल देखते हैं। चोर की चोरी करने के बाद पुलिस आई थी। भैया यही तो काम होता है, पुलिस बाद में ही करती है, तो पुलिस बाद में आई थी, the police came, the police came हो गया after the thief had stolen, verb का थर्ड फॉर्म, इधर वर्ब का सेकेंड फॉर्म, मतलब समझो कि उसे का उल्टा हो गया भैया। आगे बढ़ते हैं। महेश को पीटने के बाद रमेश स्कूल चला गया था, तो क्या हो जाएगा, Ramesh went to school, verb का second form, after he had beaten Mahesh. अब देखिए इसमें दिक्कत नहीं होगा चाहिए, महेश को पीटने के बाद रमेश स्कूल गया था, तो रमेश स्कूल गया था और महेश को पीटा कौन? महेश को पीटा रमेश है, ठीक है। तो महेश को पीटने के बाद मतलब महेश को कौन पीटा? रमेश ही पीट रहा है, महेश तो पिटाइया खा रहा है, ये ऑब्जेक्ट है, सब्जेक्ट का कौन है? रमेश। तो Ramesh went to school after, फिर रमेश यहाँ पे सब्जेक्ट है इसलिए रमेश नहीं लिखा गया, यहाँ पे ही यूज कर दिया, ही हैड बीटन महेश। ये मत समझिए कि महेश सब्जेक्ट है, महेश ऑब्जेक्ट है, महेश को पिटाई खाया है, पीटने वाला कौन है? रमेशवा है। तो Ramesh went to school after he had beaten Mahesh. Clear? यहाँ ही किसके लिए है? ही रमेश के लिए, क्योंकि नाउन का यूज हम बार बार नहीं करते हैं, प्रोनाउन का यूज करते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला एग्जाम्पल, शिखा के गाने के बाद महिमा ने नृत्य किया था, महिमा ने डांसवा किया था भैया। तो देखिए पहले कौन सा काम हुआ? पहले शिखा गाना गाई थी, बदवा वाला काम पहले लिखेंगे। तो Mahima danced, Mahima danced verb का सेकेंड फॉर्म पहले, after Shikha had sung verb का थर्ड फॉर्म बाद में। चलिए और एग्जाम्पल देखते हैं। मेरे स्कूल पहुंचने के बाद चपरासी ने घंटी बजाया था, तो बाद में पे चपरासी बजाया था। The peon rang the bell verb का सेकेंड फॉर्म आफ्टर, अब I had reached school verb का थर्ड फॉर्म। चलिए और एग्जाम्पल देखते हैं एक ठो। खाना खाने के बाद रमेश स्कूल चला गया था, फिर वही वाला आ गया। देखिए रमेश स्कूल चला गया था, खाना कौन खाया? रमेश ने तो खाया, तो रमेश को हम पहले लिखेंगे फिर ही लगा देंगे। चलिए देखते हैं। Ramesh went to school after he had taken food, Ramesh went to school after he had taken food. देखिए यहाँ ही हैड ईटन फूड लगा सकते हैं, ईटन फूड लगा सकते हैं, टेकन फूड लगा सकते हैं, हैव भी फूड लगा सकते हैं, इसके बहुत ही स्पेलिंग होते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से इस तरह का वाक्य आफ्टर और बिफोर का समाप्त हुआ। आई होप कि आपको पूरा क्लियर हो गया होगा। फिर भी अगर कहीं कोई डाउट हो, टेंस में कहीं भी कोई क्वेश्चन हो, तो आप कमेंट जरूर करिएगा, आपके लिए पूरी तरह से हेल्प किया जाएगा। अगर अभी तक आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। यूपी बोर्ड के पूरे सिलेबस कवर किए जाएंगे। Thanks, thanks for watching.